Hello everyone, welcome back to my channel Diksha's perfect plate. और जैसा कि आप देख रहे हैं, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ चटपटी मसालेदार यमी bhindi aloo ki sabji. बहुत ही यम लगती है ये सब्ज़ी, बहुत ही मसालेदार और चटपटी है। आप इसे देख के ही बता सकते हैं कि ये कितनी टेस्टी होगी और चटपटी होगी। और जो इसके आलू हैं ना, वो तो खाने में बहुत ही मज़ा आता है। तो बिना देरी किए हुए देखते हैं इस झटपट सी रेसिपी को कैसे बनाना है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पैन में तेल गरम कर लिया है, उसमें डाल दिया है जीरा। और जैसे ही जीरा थोड़ा सा क्रैकल हो जाएगा ना, इसमें डाल देंगे हम हींग। तो एक छोटा चम्मच, आधा छोटा चम्मच मैंने हींग डाला है। और इसके बाद इसमें डाल दूँगी मैं लहसुन और हरी मिर्च। और लहसुन जो है वो मैंने चॉप करके डाला है थोड़ा सा, और इसका कलर हमें चेंज नहीं करना है, बस मतलब ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा जब ये पक जाए और थोड़ी सी ब्राउन सी कोटिंग आ जाए हल्की हल्की सी, तब तक पकाना है। और जब लहसुन थोड़ा सा पक जाएगा, इसमें डाल देंगे हम दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिसको मैंने लंबे लंबे स्लाइसेस में कट कर लिया है। और बस इसको हल्का सा तेल में मिक्स करेंगे और इसमें डाल देंगे आलू। क्योंकि मैं आलू को थोड़ा सा मैंने बड़े बड़े साइजेस में कट किया है, इसलिए मैं इसे प्याज के साथ ही डाल दे रही हूँ।
यहाँ आलूओं को पतले पतले और छोटे छोटे साइजेस में भी कट कर सकते हैं। और ये देखिए, इसको मैं हल्का सा मिक्स करूँगी और थोड़ी देर के लिए ढक के इसको पकाऊँगी। तो जब तक आलू सिक्सटी सेवेंटी परसेंट डन नहीं हो जाते ना, तब तक मैं इसको पकाऊँगी, क्योंकि भिंडी डालने के बाद आलू ज़्यादा पकते नहीं हैं ढंग से। तो यही इसी स्टेज पे हमें आलूओं को अच्छे से पका लेना है। तो ये देखिए, हल्का सा पाँच चार पाँच मिनट तक मैंने इसे ढक के पकाया। उसके बाद इसमें थोड़ा सा मैं नमक डाल रही हूँ ताकि आलू जो है वो अच्छे से पक जाए। और इसके बाद इसको थोड़ा सा मिक्स करूँगी, ये देखिए। और इसके बाद इसको मैं फिर से ढक के लगभग चार से पाँच मिनट और पकाऊँगी, या तब तक जब तक जो हमारे आलू हैं वो अच्छे से सिक्सटी सेवेंटी परसेंट तक डन नहीं हो जाते। और यहाँ देखिए, हमारे आलू जो है वो ऑलमोस्ट पक गए हैं सिक्सटी सेवेंटी परसेंट तक। और अब इसमें मैं डाल दूँगी अपनी भिंडी। तो मैंने यहाँ आधा किलो के करीब भिंडी ली है और इसको मैंने मीडियम साइजेस में कट कर दिया है। बहुत ज़्यादा छोटे भी नहीं कट करेंगे, क्योंकि ज़्यादा छोटे करने पर ना भिंडी टूटने लगती है, तो वो देखने में अच्छी नहीं लगती और खाने में भी अच्छी नहीं लगती है। और इसको मैं हल्का सा मिक्स करूँगी और इसको ना लगभग दो तीन मिनट तक हाई फ्लेम पर मैं कुक करूँगी, ताकि भिंडी जो चिपचिपी सी होती है ना, वो ना हो। अगर आप इसे स्टार्टिंग में ही ढक देंगे तो ये बहुत चिपचिपी हो जाएगी। दो तीन मिनट बाद मैंने इसे ढक दिया है। उसके बाद ये देखिए दो तीन मिनट हो गए हैं ढके हुए। और फिर मैं इसको एक बार खोल के अच्छे से मिक्स कर दूँगी।
तो आप लगभग तीन चार मिनट इसे ढक के पकने दें और उसके बाद इसको खोल के एक बार मिक्स कर लें ताकि ये जले नहीं नीचे से और फ्लेम जो है वो मीडियम मीडियम लो पर ही रखिएगा। इसके बाद मैं इसमें थोड़े से स्पाइसेस डाल रही हूँ, जैसे Kashmiri red chilli powder अच्छे से कलर के लिए, थोड़ी सी धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर नॉर्मल वाली जो थोड़ी तीखी होती है, हल्दी पाउडर डालूँगी और इसमें डाल जाएगा थोड़ा सा भुने हुए जीरे का पाउडर और साथ में जाएगा आमचूर पाउडर अच्छी सी खटास के लिए। आमचूर पाउडर इसमें ज़रूर डालेगा ताकि उससे इसमें ना बहुत अच्छा सा खटास और फ्लेवर बहुत बढ़ जाता है Bhindi ki sabji में। तो इसको मैं हल, अच्छे से हल्के हाथों से मिक्स करूँगी, बहुत ज़्यादा ज़ोर से इसे मिक्स ना करें जल्दी जल्दी क्योंकि भिंडी जो है वो टूट सकती है। और ये देखिए मसाले जो हैं वो सारे आलू पे कितने बढ़िया तरी-, तरीके से कोट हो गए हैं और कितने बढ़िया लग रहे हैं हम आलू, हमारे आलू जो है वो देखने में। इसको मैं अच्छे से मिक्स करूँगी और फिर से इसको ढक के लगभग चार पाँच मिनट और पकाऊँगी या तब तक जब तक हमारी जो भिंडी है वो ऑलमोस्ट कुक नहीं हो जाती। तो ये देखिए यहाँ पे चार पाँच मिनट बाद, बाद मैंने ढक्कन हटाया और फ्लेम बिल्कुल लो पे रखी थी इस बीच मैंने, और इसको मैं एक बार फिर से मिक्स कर दूँगी अच्छे से। तो बीच-बीच में इसे मिक्स ज़रूर करते रहिए ताकि जो हमारी भिंडी और आलू है वो बेस पे चिपके नहीं, वरना ये जल सकती है। और ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया हमारी सब्ज़ी में, कि मसाले कितने बढ़िया लग रहे हैं हमारे आलूओं के ऊपर। और मैं आपको एक आलू इसमें तोड़ के दिखाती हूँ। आलू जो है वो बिल्कुल भी कच्चे नहीं रहेंगे। ये देखिए कितनी ईजीली हमारे आलू कट हो रहे हैं। तो इसीलिए हमने आलू को ना पहले ढंग से पका लिया था ताकि बाद में ऐसा ना हो कि भिंडी जलने लगे और आलू पके ना। और हमारी भिंडी बिल्कुल रेडी है। और चलिए अब इसे सर्व करते हैं। तो गैस की फ्लेम मैं बंद कर दे रही हूँ और इसे पकने में लगभग आपको टाइम लग जाएगा सात से आठ मिनट भिंडी पकाने में। और ये देखिए मैंने सर्व कर लिया और कितनी बढ़िया लग रही है हमारी bhindi aloo ki sabji. तो आप इस सब्ज़ी को ना पराठे के साथ सर्व करिए, बहुत ही बढ़िया लगती है ये पराठे के साथ। और आप इस रेसिपी को अगर ट्राई करेंगे तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलिएगा आपको कैसी लगी। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी हिट कर दीजिएगा। हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। और हाँ, वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करेगा। Bye bye.